हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही useful kitchen tips लेके आई हूँ, जो मैं अपने घर और किचन के कामों में यूज़ करती हूँ। आशा करती हूँ कि आपको भी ये टिप बहुत ज़्यादा पसंद आएँगे। अगर आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए आज की फ़र्स्ट टिप देखते हैं। हमारे घर के अंदर सब्ज़ी वगैरह या फ्रूट वगैरह खाकर हम छिलकों को फेंक देते हैं तो फेंकने से पहले आप एक बार इस टिप को ज़रूर देखिएगा। तो सबसे पहले फ्रेंड्स ये केला है तो केला जब इस तरीके का हो जाता है तो हम इसको सड़ा हुआ समझकर बाहर फेंक देते हैं। तो इसको फेंकना नहीं है हमें, और ये जो मटर, प्याज जितने भी छिलके होते हैं इनको कभी नहीं फेंकना। तो इनका हम कैसे यूज़ करेंगे, तो सबसे पहले हम एक बाउल लेंगे, तो उसके अंदर हम क्या करेंगे, ये केला है तो ये डाल देते हैं, और जो केले के छिलके होते हैं वो भी हम इसी के अंदर डालेंगे। तो उनको हम थोड़े छोटे टुकड़ों में कटिंग कर देते हैं एक कैंची से, और इसी तरह हम मटर को कटिंग करके डालेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, और अब हम जो हमारे ये प्याज के छिलके हैं तो इसके अंदर सभी को डाल देते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इन छिलकों का हमें इस तरीके से कटिंग करना है, और आप सोच रहे होंगे कि ऐसा क्यों कर रहे हैं, तो चलिए मैं बताती हूँ आपको। तो यहाँ पर हम डालेंगे इसमें एक गिलास पानी, और पानी को डालकर हमें गैस के ऊपर इसको रखना है बॉईल आने तक। जब एक बॉईल आ जाए तो हम इसको गैस से हटा देते हैं, यानी गैस ऑफ कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए रखेंगे। और चम्मच से हमें एक दो बार इस तरीके से मिला देना है इन छिलकों को पानी के साथ। और अब हम डालेंगे चाय पत्ती। तो चाय पत्ती को ही हम इस पानी के अंदर डाल देते हैं। तो फ्रेंड्स ये एक लिक्विड बन गया है, और इस लिक्विड को हम अपने पौधों के अंदर यूज करेंगे। और यहाँ पर हम एक गिलास के अंदर छलनी से इस पानी को छन लेते हैं, और छनने के बाद हम लेंगे फ्रेंड्स एक बोतल। तो इस तरीके की हमें बोतल लेना है, और इस बोतल के अंदर हमें इस पानी को डाल लेते हैं। और बोतल के अंदर पानी डालने के बाद हम स्प्रे वाला हम इसका ढक्कन लगाएंगे, यानी इसमें होल है, होल वाला हम ढक्कन लगा देते हैं और बोतल को बंद कर देते हैं। और अब जैसे ये मिर्ची का पौधा है, तो अगर आपके पौधा थोड़ा ख़राब हो चुका है तो उसके अंदर आप डालोगे तो वापस से पाँच से सात दिनों में पौधा हरा भरा हो जाएगा, साथ ही पर्यावरण भी अच्छा रहेगा। तो इस तरीके से हमें स्प्रे करनी है इनके पौधों के ऊपर, जिससे जो भी इनके कीड़ा पतंग लगा होगा वो सब हट जाएगा और पौधा वापस से अच्छे से हरा भरा हो जाएगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स एलोवेरा है तो मैं उनमें भी स्प्रे कर देती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैं अपने घर के अंदर बचे हुए छिलकों से इसी तरीके से अपने पौधों में डालती हूँ, जिससे पौधे भी हरे भरे रहते हैं और छिलके भी वेस्ट नहीं जाते। ये हफ्ते या दो हफ्तों में एक बार ज़रूर करना चाहिए।
और यहाँ पर फ्रेंड्स मैं पालक के ऊपर ही स्प्रे कर देती हूँ। जब भी पालक हम तोड़ते हैं तो हम धोकर फिर भी यूज़ करते हैं। तो ऐसा करने से इनके ऊपर भी फफूंद या फिर कीड़ा नहीं लगेगा। और जितने भी मतलब हमारे घर के अंदर प्लांट्स लगे हुए हैं और जैसे आलू है तो आलू पे तो करना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर ये देखिए मैं इन पौधों की इस तरीके से मरम्मत करती हूँ, जिससे ये भी छोटे हैं बट इसके नीचे आलू लगे हुए हैं, आप देख सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड। और इसी तरीके से मैं आपको एक और आलू का पौधा दिखाती हूँ, उसके नीचे भी फ्रेंड्स आलू लगे हुए हैं। तो आप भी इस तरीके से ज़रूर कीजिए। आपके पौधे चाहे गमलों के अंदर लगे हो या फिर ज़मीन के अंदर, घर के अंदर छिलके वगैरह हमारे रोज़ होते हैं तो उनको हम इकट्ठा करके इस तरीके से हम एक लिक्विड या फिर खाद बना सकते हैं, जिससे ये बहुत ही महंगी एक खाद का काम करेगी
और पौधे भी हरे भरे रहेंगे।
अगर टिप पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए दूसरी टिप देख लेते हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स ये चप्पल या जूते का जो भी बॉक्स होता है हम उन्हें वेस्ट समझकर फेंक देते हैं, पर आज फेंकने से पहले एक बार ये टिप ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि इस तरीके के डब्बे होते हैं उनको हम रीयूज़ बहुत ही अच्छे से कर सकते हैं और ये हमारे घर के कामों को बहुत ही आसान बना देता है। तो ये मैंने लिया है एक चप्पल का बॉक्स। आप जूते का बॉक्स या फिर कोई और चीज़ का बॉक्स हो तो आप यूज में ले सकते हो। तो इसका जो कवर होता है उसको हम कैंची से कट करके हटा देते हैं और इस कवर को इस डिब्बे के अंदर रख देते हैं, जिससे ये डिब्बा पहले से ज़्यादा मजबूत हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स इस डिब्बे का हम यूज़ करते हैं। अब जिनके घरों में छोटे बच्चे होते हैं तो उनकी पेंटी इधर उधर जाने से हमें आसानी से नहीं मिल पाती, तो उन पेंटियों को हम इस डिब्बे के अंदर इकट्ठी रखेंगे, जिससे बहुत ही आसानी से मिल जाएगी। और साथ ही इस बॉक्स को हम अपने बेड के या फिर हम कहीं भी रैंक पर साइड में रख सकते हैं, जिससे ये गंदा भी नहीं लगेगा और पेंटी भी हमें पाँच से दस पेंटी इकट्ठी इसके अंदर मिल जाएगी। तो ये देखिए इस तरीके से हमें पेंटी को फोल्ड करना है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इस अगर रखना चाहे तो हम ऐसे भी रख सकते हैं, बट इसको इस तरीके से फोल्ड कर देंगे जिससे पेंटी आसानी से नहीं खुलेगी और साथ में पेंटी इस डिब्बे के अंदर एक से ज़्यादा आ जाएगी। तो ये देखिए मैं आपको रख कर बताती हूँ। तो इस तरीके से पेंटी रखेंगे तो आपको मैं दूसरी पेंटी आपको यहाँ पर तय लगा कर दिखाती हूँ। हमें इसको इस तरीके से फोल्ड करना है और फोल्ड करने के बाद जहाँ पेंटी पर इलास्टिक डला हुआ होता है वहाँ से हम इस पेंटी को फोल्ड कर देते हैं और इस तरीके से हम पेंटी को इस डिब्बे के अंदर रख देते हैं। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से मैंने तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से मैंने सारी पेंटी को तह लगाकर रख दी है। इतनी सारी पेंटी डालने के बाद हम इसमें टॉवल्स वगैरह भी आराम से रख सकते हैं, सॉक्स। तो यहाँ पर फ्रेंड्स टॉवल्स लिया, इसको मैंने चार बार फोल्ड करके और इस तरीके से राउंडिंग में घुमाया है। घुमाने के बाद उसको हम साइड वाला जहाँ इसका कोना होता है उसको हम इसको इस तरीके इसके अंदर ही फोल्ड कर लेंगे, जिससे ये टॉवल्स बहुत ही आसानी से इस तरीके से तह लग जाएगा। और ये देखिए, ये भी बड़ी आसानी से इस बॉक्स के अंदर आ गया और अभी भी इसके अंदर जगह बची हुई है, इसमें और डाल देते हैं। तो इसमें हम डालेंगे सॉक्स। तो घर के छोटे बड़े सॉक्स होते हैं तो वो भी हम इस तरीके से डाल देते हैं। तो फ्रेंड्स, वेस्ट हुए डिब्बे का हमने आज बहुत ही अच्छे से यूज कर लिया है। तो हमने पेंटी, टॉवल, सॉक्स एक ही डिब्बे के अंदर बहुत ही कम जगह में इतने सारे सामान को रख दिया है, जिससे सामान बड़े ही आसानी से एक ही जगह मिल जाएगा। टिप फ्रेंड्स देख लेते हैं। जब भी हम आलू की सब्ज़ी बनाते हैं या किसी और की, तो दो तीन घंटे पहले हम सब्ज़ी को काट कर रखते हैं, बट आलू को सीधा ही कटिंग करके रख देते हैं तो ये आलू काले हो जाते हैं। तो काले ना हो आलू तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक कटोरी में हम आलू लेंगे और इस आलू के अंदर हम डालेंगे पानी। तो पानी हम उतना डालेंगे कि आलू ये पूरी तरह डूब जाए और उसके बाद हम दो से तीन घंटे तक आलू को इस तरीके से रखेंगे तो ये बिल्कुल भी काले नहीं होंगे और उसके बाद हम सब्जी में यूज़ लेंगे। तो चलिए friends, next and last tip भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर हरे मटर लिए हैं, तो एक कटोरी मटर लिए हैं। तो इसको हम लंबे समय तक स्टोर करके कैसे रखें तो वो मैं आपको बताती हूँ। हम लेंगे एक प्लास्टिक का कंटेनर और उस कंटेनर के अंदर हम इन मटर को डाल देते हैं और डालने के बाद हम उसके ऊपर या तो न्यूज़पेपर रखेंगे या फिर टिश्यू पेपर रखकर हम हमारे फ्रिज के अंदर रख देते हैं। तो इससे हमारे मटर हफ्ते या दो हफ्ते तक बिल्कुल फ्रेश रहेंगे। आप एक बार ट्राई करके ज़रूर कीजिएगा। I hope कि ये टिप आपको पसंद आई है।